Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम सीखेंगे रेडीमेड कुर्ती में sleeves कैसे लगाते हैं। तो देखिए आजकल इस तरह का sleeves जो है तो पहले से तैयार बना हुआ आता है फ्रेंड्स, तो इसी में sleeves लगाने के लिए सीखेंगे। देखिए इसमें कुछ इस तरह का sleeves का कपड़ा दिया है, तो पहले इसकी कटिंग करना है। ये चार
देखिए यहाँ पर चार फोल्ड में पहले मैंने कपड़े को कर लिया है, क्योंकि ये दोनों sleeves एक साथ कटिंग करना है इसको। देखिए ये कुछ इस तरह का आया है फ्रेंड्स। तो चलिए पहले इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कपड़े को मैंने पहले चार फोल्ड में कर दिया है। उसके बाद ये इसकी जितनी लंबाई है उतना पूरा रखना है, क्योंकि ये कपड़ा इतना ही बड़ा इसमें इस कुर्ती में मिला है। तो इसकी लंबाई को कुछ नहीं करना है। देखिए इसकी चौड़ाई जो है तो वो साढ़े नौ इंच है और इसकी लंबाई साढ़े पाँच इंच है। अब देखिए ये जो खुला हुआ साइड है वो इस तरफ है, देखिए इधर खुला साइड है और इस तरफ बंद साइड है। तो यहाँ से तीन इंच पर एक निशान लगा लेना है। उसके बाद इसको इस तरह से तिरछे में मिला देना है। और उसके बाद जितना यहाँ पर गोलाई रखना है, यानी कि मोहरी रखना है sleeves का, तो sleeves का मोहरी रखना है साढ़े छः। तो यहाँ पे साढ़े सात पे मैंने एक निशान लगा दिया है। एक इंच का मैंने यहाँ पे मार्जिन रखा है। उसके बाद अब इसकी कटिंग कर देना है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से पहले इसकी कटिंग कर देते हैं। यहाँ पर एक कट का निशान लगा देते हैं। अब इसको इस तरह से खोल देते हैं। देखिए ये दोनों जो सीधा साइड है वो आमने सामने है। उसके बाद यहाँ पर हाफ इंच का फ्रंट साइड में इस sleeves को शेप दे देना है। यहाँ से ये जो है तो ये फ्रंट साइड की तरफ आएगा, ये वाला साइड, क्योंकि यहाँ पर हाफ इंच का यहाँ पर गोलाई यहाँ पर शेप दिया हुआ है, कुछ इस तरह से ये आएगा। चलिए अब इसको सिलने के लिए बता दें फ्रेंड्स। सबसे पहले इसकी मोहरी को फोल्ड करके सिलाई कर देना है। इसकी मोहरी को पहले मैंने सिल दिया है। दोनों sleeves का मोहरी को साथ में सिल देते हैं फ्रेंड्स। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। अगर आप लोग को वीडियो पसंद नहीं आता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, आप अपने सुझाव भी दे सकते हैं। अब देखिए ये जो है तो कुर्ती है, कुर्ती का अब देखिए यहाँ कुर्ती जो है तो इसका गला काफ़ी बड़ा है। अब इसको इसका गला भी पहले मुझे छोटा करना है। देखिए इतना इतना गला इसके इसका जो है तो ज़्यादा बड़ा है और इस वजह से आर्म होल भी ज़्यादा बड़ा है। तो इसको पहले इतना दूर तक सील करके इसको छोटा कर देना है।
यहाँ पर दोनों कंधों को, यानी कि जब sleeves attached करने से पहले इन कंधों को इस तरह से सिल देना है। उसके बाद देखिए अब यहाँ पर ये इतना निकला हुआ है तो अब इसको सिल करके पहले इसको इस तरह से बैठा देते हैं, यानी कि नहीं तो फिर ये उभरा हुआ लगेगा। तो इसको सिल करके इस तरह से, यानी कि इसको बैक साइड के कंधे की तरफ मैंने कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर इसको सिल करके इस तरह से बैठा दिया है ताकि ये उभरा हुआ ना लगे। देखिए कुछ इस तरह से। अब उसके बाद sleeves लगाना है। sleeves का जहाँ पर साइड सीधा साइड है और यहाँ पर देखिए ये वाला, यानी कि ये फ्रंट साइड है और कुर्ती का ये फ्रंट वाला साइड है। अब इसको कुछ इस तरह से रखना है फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो। और आधा आधा इंच कप आधा से भी हाँ आधा इंच जितना कपड़ा इसको दबाते हुए इस तरह से सिल देना है। कपड़े जो sleeves का कपड़ा है वो मैंने नीचे के साइड में रखा है, यानी कि जो कुर्ती का जो कंधा है उसके नीचे के साइड में रखना है, क्योंकि रेडीमेड जो sleeves आता है उसकी सिलाई इसी तरह से की जाती है फ्रेंड्स। अब इसी तरह से पूरे में इसको सिलते हुए चला चले जाना है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर मैंने sleeves को अटैच कर दिया है। अब इसका fitting का निशान लगा करके इसकी fitting की सिलाई कर देना है फ्रेंड्स। और इस टाइप की वीडियो और देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो फ्रेंड्स, थोड़ा भी, मैं नहीं बोल रही हूँ कि पूरा पसंद आया, थोड़ा भी पसंद आया तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक भी करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। अब देखिए यहाँ पर इसकी fitting का निशान लगा, अब यहाँ पर fitting का निशान लगा लेना है। देखिए साढ़े छः इंच पर मैंने यहाँ पर fitting का निशान लगा दिया है और उसको फिर इस तरह से मिला देना है और मिला करके सिल देना है। sleeves की fitting के साथ फ्रेंड्स मैं यहाँ पर पूरी कुर्ती की भी fitting कर दे रही हूँ। और फ्रेंड्स जिस तरह से एक तरफ के sleeves को सिला है जस्ट उसी तरह दूसरे साइड के भी sleeves को सिल देना है। देखिए यहाँ पर sleeves कितने अच्छा तरीके से फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिल के आया है फ्रेंड्स। देखिए जो उसका गला है, अगर किसी भी कुर्ती का गला को छोटा करना है तो sleeves attached करने से पहले उसके कंधों को सिल दिया जाए तो गला जो है तो छोटा हो जाता है। और फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए thank you so much.